ओम स्रीगणेश नमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हरदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 28 सदस्ट सनीवार आज के मिठुन रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विबसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिशन की पेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका दिन सांदार रहेगा कारोवार में आपको फायदा हो सकता है लेकिन आपको अपने खर्चों पर कंट्रोल रखना होगा आपके सोचेवे काम पूरे होंगे जिया दोस्तो आपके काम से जीवन साती प्रसंद हो सकते हैं आपको कोई नई बड़ी जिम्यदारी मिल सकती है आज आप पर काम के बूझ की अधिक्ता हो सकती है जिसकी वज़े से आप धकान महसूस करेंगे लेकिन आप सारी चीजों को बहतर तरीके से समाल लेंगे आपको लेन देन से फायदा भी हो सकता है किसी काम में अनुभवी की सला आपके लिए बहतर साबित हो सकती है जिया दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में आप जो भी काम करें काफी सोच समझ कर करें हो सके तो किसी वरिष्ट की सला वस्यले बोलने से पहले थोड़ा सोच ले कहीं ये बात सामने वाले को बुरी ना लगे आज जीवन साती से अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके विवसाय और केरियर के बारे में आपका आर्थिक पक्ष पहली के अबेक्षा और मजबूत होगा व्यापारी वर्क को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा ध्यान अपनी केरियर को आगे बढ़ाने में रहेगा कारिये चित्र में आपको अच्छी खासी सफलता भी मिल सकती है जियां दोस्तो विष्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आप परिवार वालों के साथ कहीं गूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं परिवार की रिस्तों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का शिर्वात आपको प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसे इसने बढ़ेगा प्यार बढ़ेगा घर परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आपको अपने विरोधियों से बचकर रहना होगा जीवन साथी के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावग हो सकते हैं विवाई जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आपका जीवन साथी आपकी मदद के लिए तैयार रहेगा जीवन साथी को लापका अफसर प्राप्थ होगा आपके किसी से मुलाकात दोस्ती में भी बदल सकती है धाम पते जीवन काफी प्रेम पूर्ण बना रहेगा जिना दोस्तों आपका स्वास्त कैसरेगा स्वास्त समंधी समस्याँ से दूर रहने के लिए आप रोजाना व्यायाम करें जिससे पेरों और हातों में सूजन और दर्द की समस्या से बचा सके ये समस्याँ मोसंग परिवर्तन से उत्पन हो सकती है आपके लिए भैतार होगा नियमित योग करें, वियायाम करें, प्रणायाम करें और पूर्ण रूप से स्वस्त रहें दोस्तों आज आप ये उपाय अवश्य करें किसी जरूरत मंद की मदद करें या उसे सरसों का तेल दान करें काले तिल, काला कपडा, काली उडद या लोहे का पात्र आदी दान करें और पीबल के नीजे जल अठ्बित करें और सरसों के तेल का तीबख जलाएँ और 108 बारिस मंतर का जाब करें ओम से सनिश्चरायनमा ओम से सनिश्चरायनमा इस प्रकार उपाय करने से आपकी सभी समस्याएं कुछ दिन में समाप्थ हो जाएंगी आपको भगवान सनी देव का असिरवात प्राप्त हो कमेंट में जै सनी देव असे लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हो